मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मंगल देवता राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं और ये 30 जून को राशि परिवर्तन करके 17 अगस्त तक Singh Rashi में गोचर करेंगे। मंगल देवता अभी तक नीच अवस्था में थे, ये नीच का प्रभाव दे रहे थे, यानी कि बहुत खराब प्रभाव दे रहे थे। और Singh Rashi में मंगल देव जो है ये चौथे भाव के स्वामी होते हैं और साथ ही साथ भाग्य के स्वामी होते हैं। दो शुभ ग्रहों घरों के मालिक होकर के जब कोई भी ग्रह नीच का हो जाए तो जाहिर सी बात है परेशानी ऐसे जातक या जातिका को बहुत ज़्यादा उठानी पड़ती है। और मंगलदेव जैसे ही मित्र राशि में आपके लग्न पे संचार करने लगेंगे, यहाँ से आपका गोल्डन पीरियड शुरू हो जाएगा। कई मामलों में आपको विशेष लाभ होगा, लेकिन कुछ मामलों में आपको दिक्कत भी उठानी पड़ेगी, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पर मंगलदेव जैसे ही Singh Rashi में भ्रमण करेंगे लग्न पे, सूर्य के साथ इनकी तात्कालिक मित्रता बनी हुई है और जब तक यहाँ गोचर करेंगे लगभग 45 दिन तक, तब तक तात्कालिक मित्रता ही रहेगी। यह ध्यान रखिए। यह जो मंगल का मैं राशि परिवर्तन बता रहा हूँ, यह अपने नाम, चंद्र कुंडली और लग्न तीनों के आधार पे देख सकते हैं। अगर लग्न कुंडली है तो उसके अनुसार देखिए, लग्न कुंडली नहीं है तो सेकंड ऑप्शन है राशि के अनुसार देखिए। अगर आपको चंद्र राशि भी नहीं पता है तो आपके पास ऑप्शन ही नहीं बचता है, तब आप अपने नाम के अनुसार इस राशिफल को समझिए। लग्न पे जब मंगल गोचर करेंगे तो इनकी चौथी दृष्टि जो है आपके पड़ेगी चौथे भाव पे, अपने ही घर पर इनकी दृष्टि है, जिसके फल से स्वरूप चौथे भाव पे जब दृष्टि डालेंगे तो मकान, वाहन, गाड़ी, भूमि, भवन अगर आपको मिलने के योग बनेंगे। प्रॉपर्टी आप परचेज करना चाहते थे, कोई ज़मीन जायदाद लेना खरीदना चाहते थे, क्रय विक्रय करना चाहते थे, खास करके खरीदारी करना चाहते थे, तो बड़े शानदार योग यहाँ पर बन जाएंगे। इस समय आपके अंदर आक्रामकता बहुत ज़्यादा रहेगी। जो भी काम करिएगा थोड़ा धैर्य से करिएगा, क्योंकि मन पर और मस्तिष्क पर आपके कुंडली में मंगल का प्रभाव रहेगा। लग्नेश एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं, एकादश से द्वादश तक का सफ़र ये तय करेंगे। तो इस समय जो भी व्यक्ति देश विदेश की यात्राएं करना चाहते हैं, यात्राएं कर सकते हैं। बड़े शानदार योग इस समय दिखाई पड़ रहे हैं। भाग्य के मालिक होकर के मंगल लग्न में बैठे हैं, नौ पंचम का योग बना करके बैठे हैं।
भाग्य इस समय आपका प्रचंड रूप से जबरदस्त तरीके से साथ देता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा मंगल अपने मित्र की राशि में बैठे हैं और साथ ही साथ गुरुदेव बृहस्पति की सीधे दृष्टि मंगल के ऊपर है। तो मंगल को जब दृष्टि बल भी प्राप्त हो जाएगा तो मंगल बड़ा शानदार रिजल्ट आपको देने वाले हैं, सभी मनोरथ आपके पूरे होने वाले हैं। ये तो रहे कुछ अच्छे प्रभाव जो मंगल आपको देंगे, यानी कि दैवी कृपा और जमीन जायदाद से संबंधित। अब बुरा प्रभाव सुन लीजिए। लग्न में मंगल बैठे हैं, मांगलिक योग बना करके बैठे हैं और उनके ठीक सामने शनि महाराज सब सप्तम का योग बना करके बैठे हैं। इसका मतलब ये रहा कि वैवाहिक जीवन के लिए यह समय लगभग 45 दिन का जो है अच्छा नहीं रहेगा। पति और पत्नी के बीच में कलह का वातावरण बनेगा। अगर मंगल या शनि में से किसी एक ग्रह की आपकी दशा चल रही है तो समस्या और भी ज़्यादा हो सकती है। अब इसके लिए आपको उपाय करना पड़ेगा। मान लिया मंगल या शनि में से किसी एक ग्रह की दशा चल रही, मान लो मंगल की दशा चल रही है और कलह हो रहा है, तो इस समय आपको शनि को मजबूत करना होगा, मंगल को नहीं। और अगर मंगल की दशा चल रही है तब कलह उत्पन्न हो रहा है तो वहाँ पर भी वैवाहिक जीवन आपका डिस्टर्ब हो रहा है, तो इसका मतलब ये रहा कि कहीं ना कहीं शनि महाराज के मंत्रों का जप करके आप समस्या को दूर कर सकते हैं। वैसे यह गोचर singh rashi वालों के लिए शानदार रहेगा, क्योंकि इस समय आर्थिक स्थिति आपकी काफ़ी मजबूत हो जाएगी, दैवी कृपा बनी है, तो जो काम करिएगा सोच समझ करके करिएगा और कोशिश करिएगा कि एक बार अपने परिवार वालों की राय ले करके यदि आप इन्वेस्टमेंट करें या कोई नया काम कारोबार करें तो विशेष रूप से आपको लाभप्रद स्थितियां बनते हुए दिखाई पड़ेंगी। मंगल की अष्टम दृष्टि आपके अष्टम स्थान पर जा रही है, जिसके फलस्वरूप इस समय वाहन वगैरह आप थोड़ा संभल करके चलाएंगे तो आपके लिए अच्छा है, बाकी घबराने की आवश्यकता नहीं है। मंगल बहुत ही ज़्यादा शुभ प्रभाव आपको दे देने आ रहे हैं, आपकी इच्छाओं की पूर्ति करने आ रहे हैं और कहीं ना कहीं प्रत्येक क्षेत्र में आपको लाभ दिलाने आ रहे हैं। उपाय क्या करेंगे? उपाय स्वरूप सूर्य भगवान को आप अर्घ दिए दीजिए रेगुलरिटी से और उनके मंत्रों का जप करिए ताकि और भी ज़्यादा स्थितियां आपके पक्ष में होती हुई दिखाई पड़े। कल मिलेंगे। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।